दोस्तों अगर आपके पास है Redmi 13 5G Mobile और इस Mobile में दोस्तों जो है fingerprint lock लगाना चाहते हैं यानि screen fingerprint lock लगाना चाहते हैं तो कैसे आप लगाएंगे इसके लिए friends आपको अपने mobile की setting open करना है fingerprint का option दिखेगा इसपे click करेंगे और यहाँ पर fingerprint unlock का option आएगा इसपे click करेंगे यहाँ पर बना लेना ठीक है उसके बाद यह बता रहा है कि आपके power button में fingerprint sensor दिया गया है तो आपको finger अपना power button में scan कराना है ठीक है आपको चारों तरफ से घुमा घुमा के fingerprint scan करवाना है जब तक दोस्तो यह पूरा complete नहीं हो जाता है इस तरह से दोस्तो देखें जीस तरह से मैं दोस्तो scan करवा रहा हूँ इसी तरह से दोस्तो आप scan करवा लीजे उसके बाद जब scan हो जाएगा उसके बाद यहाँ से आप pencil करेंगे और done कर देंगे बस आपके मोईल में सक्सेल भी दोस्तों जो है फिंगर्पिंट लॉग लग लग चुआ है जैसा कि दोस्तों आप देख पाने टे कि इस तरह से आप फिंगर्पिंट लॉग लगा सकते हो